हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था, ठीक है। और आज शुरुआत करते हैं, जिंदगी में हार तब नहीं, जिंदगी में हार तब नहीं होती जब आप हारते हैं, हार तो तब होती है जब आप हार मान लेते हैं। अर्थात आपको पॉजिटिव बने रहना है जिंदगी में, जब तक हार नहीं होती जब आप हार मान लेते हैं, ठीक है, हार जाते हैं, लेकिन हार जब होती है जब आप हार मान लेते हैं। प्यारे दोस्तों, इसी के साथ हम शुरुआत करने जा रहे हैं आपके जो इतिहास है, इतिहास की श्रृंखला में क्या क्या कंडीशन है देखते हैं, ठीक है। चलिएगा, हम भारतीय इतिहास की बात कर रहे थे। कल हमने gulam vansh को समाप्त कर लिया था। gulam vansh के अंतर्गत हम दिल्ली सल्तनत पढ़ रहे थे, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत हम gulam vansh पढ़ रहे थे। gulam vansh के बाद आज हम जो बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, वो करने जा रहे हैं, किसकी बात करने जा रहे हैं? खिलजी वंश की। किसकी? खिलजी वंश की। कौन से वंश की? खिलजी वंश की। खिलजी वंश, खिलजी वंश। और खिलजी वंश जो है ये कहाँ से कहाँ तक चल रहा है प्यारे दोस्तों, आपको पता है कि अंतिम शासक, gulam vansh का अंतिम शासक क्यूमर्स, क्यूमर्स को मार दिया जाता है किसके द्वारा? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा। किसके द्वारा? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा इसका मार दिया जाता है, अंत कर दिया जाता है। अंत कर देने के पश्चात यहाँ पर जो खिलजी वंश का, जलालुद्दीन खिलजी का कौन से वंश की स्थापना करता है? खिलजी वंश की स्थापना करता है। और ये जो वंश माना जाता है ये कब तक माना जाता है? यानी प्यारे दोस्तों 1290 से लगाकर, कब से? 1290 से लगाकर कहाँ तक? 1320 तक। ज्यादा लंबा नहीं चलता ये। ये वंश लगभग 4-5 शासक होते हैं इसमें, लगभग 4-5 शासक होते हैं और 4-5 शासक के द्वारा ये दिल्ली सल्तनत का सबसे छोटा राजवंश कहलाता है। दिल्ली सल्तनत में जो 5 राजवंश हुए हैं, 5 राजवंशों में से सबसे छोटा या सबसे कम समय तक चलने वाला राजवंश खिलजी वंश, जिसकी स्थापना किसके द्वारा? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा की जाती है। और खिलजी के द्वारा कहा जाता है कि इसकी स्थापना कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या क्या कंडीशनें होती है। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं किसकी, ये एक अफगानी जाति थी। किसकी बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों? ये एक अफगानी जाति थी। और अफगानी जाति होने के साथ साथ कहा जाता है कि ये अफगान से चलकर यहाँ आई, खिलजी जो थी अफगान से चलकर यहाँ आई और अफगान से आने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर अपना अस्तित्व बना लिया। किसने? खिलजी वंश। ये कहा जाता है कि तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ था, तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था, उसके बाद यहाँ पर जम गई, वहां पर आकर बस गई थी। यहाँ पर आने के पश्चात कहा जाता है कि ये किसके जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा इसकी स्थापना कर दी जाती। कौन सी? ये भारत में आई थी तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद। और सबसे पहले जो इसका संस्थापक मानते हैं अपन और संस्थापक कहते हैं, मानते क्या है, है ही सही। चलो तो सबसे पहले जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की बात करते हैं। जलालुद्दीन जलालुद्दीन फिरोज फिरोज खिलजी, इसका जो शासनकाल माना जाता है ये बारह सौ नब्बे से लेकर कहाँ तक, यानी कि छिन्नवे तक रहता है। कहाँ तक रहता है भाई? बारह सौ नब्बे से लेकर ये छिन्नवे तक यहाँ पर शासन करता है। कहाँ तक करता है भाई? चलिएगा आगे बात करते हैं। बारह सौ नब्बे से लेकर छिन्नवे तक ये शासन करता है। कहाँ पर? दिल्ली सल्तनत में शासन करता है। अब चर्चाएं करें तो खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है इसको। किसका? खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है किसको? देखिए जलालुद्दीन फिरोज खिलजी और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की बात करते हैं हम, और इसको क्या माना जाता है भाई? खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है। क्या माना जाता है इसको? खिलजी वंश का संस्थापक था, संस्थापक, ठीक है। क्या था? खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है तेरह जून, कब? तेरह जून और बारह सौ नब्बे को, तेरह जून बारह सौ नब्बे को, तेरह जून, तेरह जून, तेरह जून बारह सौ नब्बे को, बारह सौ नब्बे को ने क्या की? खिलजी वंश की स्थापना की। ठीक है, खिलजी वंश की स्थापना बारह तेरह जून बारह सौ नब्बे को जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा की जाती है, जो इसका संस्थापक कह दे, मूल कह दे या इसका जनक कह सकते हैं आप, ये सारे कहा जाता है। इसे कोमल हृदय वाला शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई इसको? कोमल हृदय वाला शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसका उपनाम की बात करें तो उपनाम, उपनाम और उपनाम क्या लिया जाता है प्यारे दोस्तों? इसका उपनाम कोमल, कोमल हृदय वाला, कोमल हृदय वाला, हृदय वाला शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? कोमल हृदय वाला शासक कहा जाता है। यानी कि ये ऐसा लचीला व्यक्ति था जो कोई दुश्मन भी कोई कर, काम करके आ जाता था, कोई इसी प्रकार का कोई भी कांड करके आ जाता था तो ये कहता था उसको माफ करने की क्षमता इसमें अंदर थी। क्या कि किसी को भी दंड देने के फिराक में नहीं रहता था। कहा जाता है वृद्धावस्था में शासक बनता था, लगभग सत्तर साल का था समय ये शासक बनता है और समय ये अपने आप को वृद्ध समझकर कहा जाता है सभी को माफ कर दिया करता था। और ज़्यादातर कहा जाता है कि इसके द्वारा कई भी जो जितने भी आक्रमणकारी आए, जितने विद्रोही आए, सबको लगभग माफ कर दिया गया। कारण लचीला व्यक्ति था, लचीले स्वभाव का व्यक्ति था। उपाधि की बात करें तो उपाधि धारण को प्यारे दोस्तों इनकी उपाधि की बात करें तो उपाधि कहा जाता है कि इसके द्वारा इब्ने रईस की उपाधि धारण की गई थी। क्या इब्ने रहीफ की उपाधि धारण की थी? उपाधि की उपाधि की बात करें, उपाधि कौन सी की थी? इब्ने इब्ने रईफ इब्ने रहीफ की उपाधि धारण की थी। इब्ने रहीफ की उपाधि धारण करने वाला शासक माना जाता है। इब्ने रहीफ का मतलब क्या लिया जाता है प्यारे दोस्तों? तलवार का बेटा। क्या लिया जाता है इसका मतलब? तलवार का बेटा, तलवार का बेटा, तलवार का बेटा अर्थात किसी से विरोध नहीं करता था, प्रेम करता था, किससे? तलवार से विरोध नहीं करता था, आक्रमण करता था। ज्यादातर कहा जाता है तलवार का बेटा कहा कहकर संबोधित किया जाता है इसे, ये उपाधि धारण की। इसके पश्चात कहा जाता है इसकी राजधानी जो थी किले खोरी या किलखोरी या किला खोरी को इसका राजधानी बनाता है। इसकी राजधानी क्या बनाई इसने? राजधानी, राजधानी की बात करें, राजधानी खोरी, लोखोरी, लोखारी को राजधानी बनाता है। कहाँ पर पड़ती है भाई? यूपी में पड़ती है। किला खोरी को राजधानी बनवाता है, कौन बनाता है? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा इसको राजधानी बनाया जाता है। राजधानी आक्रमणों की बात करें तो इसके आक्रमण कौन कौन से हुए प्यारे दोस्तों, तो इसके आक्रमण की चर्चाएं करें, इसके आक्रमण की बात करें भाई, आक्रमण की बात करें कौन कौन से आक्रमण करता है देखिएगा बारह सौ नब्बे में की बात करें, बारह सौ नब्बे में, और बारह सौ नब्बे में कहा जाता है कि इसके द्वारा, किसके द्वारा भाई? जलालुद्दीन फिरोज के द्वारा बारह सौ नब्बे में आक्रमण किया जाता है। वो किसके ऊपर किया जाता है? रणथंभौर के ऊपर आक्रमण के ऊपर किया जाता है, रणथंभौर के ऊपर आक्रमण किया जाता है। किसके ऊपर?
रणथंभौर, रणथंभौर पर आक्रमण करता है, रणथंभौर पर आक्रमण करता है, आक्रमण करता है रणथंभौर पर। रणथंभौर पर आक्रमण करने के पश्चात इस समय यहाँ का शासक था हमीर देव चौहान। कौन था भाई? रणथंभौर का शासक रणथंभौर जो राजस्थान में पड़ता है, राजस्थान में कहाँ पर पड़ता है भाई? सवाई माधोपुर जिले में पड़ता है, सवाई माधोपुर के पास ही पड़ता है रणथंभौर। कहा जाता है कि यहाँ का जो शासक था इस समय हमीर देव चौहान था। कौन था? हमीर देव चौहान था। लेकिन कहा जाता है कि ये जो आक्रमण करता है जलालुद्दीन ये किसकी ओर आक्रमण करता है? ये जाइन दुर्ग। मान लीजिए ये आपका रणथंभौर का किला है। क्या है ये? ये रणथंभौर का किला है, बड़ा सा, बहुत बड़ा विशाल विशाल परकोटे वाला ये बड़ा सा किला है। और इसी के पास में एक यहाँ पर एक जो एक और दुर्ग बना हुआ है, इसे कहा जाता है, ये तो था रणथंभौर। कौन सा था? रणथंभौर। और रणथंभौर दुर्ग, ठीक है। और इसके पास ये जैन दुर्ग था। कौन सा था? जैन दुर्ग, जैन दुर्ग था, इसके पास ही था। इस जैन दुर्ग को जीत लेने के लिए, इसको तो ये जीत लेता है, जीत लेता है, ठीक है। लेकिन कहा जाता है रणथंभौर को जीत नहीं पाता, ये रणथंभौर में विजय प्राप्त नहीं कर पाता है, विजय नहीं हुआ, ठीक है, विजय नहीं हुआ। कहाँ पर? रणथंभौर में। क्यों नहीं हुआ? कारण था क्योंकि इसके चारों ओर इतनी खतरनाक वाली खाइयां हैं और खाइयां होने के कारण कहा जाता है इसमें कोई विशेष रास्ते नहीं होने के कारण या तो इसका द्वार से जाए, और द्वार इतना सुदृढ़ था कि इसको तोड़ पाना इसके बस की बात नहीं थी, और खाइयां थी आसपास। और क्या कंडीशन थी प्यारे दोस्तों? कंडीशन ये थी इन खाइयों को पार नहीं पा सका ये, और पार नहीं पा सका तो कहा जाता है इसने जैन दुर्ग पर अधिकार कर लिया, और जिसे द्वार कहा जाता है रणथंभौर दुर्ग का द्वार कहा जाता है, इसके ऊपर तो अधिकार तो कर लिया इसने, लेकिन रणथंभौर पर विजय प्राप्त नहीं कर सका और कई महीनों तक घेरा डाले रखा, और घेरा डालने के पश्चात ही यहाँ वापस लौट जाता है। कहाँ? दिल्ली की ओर लौट जाता है। और क्या कहता है कि मैं ऐसे सौ दुर्गों के लिए, मैं ऐसे सौ दुर्गों के लिए मेरे मुसलमान सैनिकों का एक बूंद भी रक्त बहाना उचित नहीं समझता, अर्थात मैं ऐसे कई दुर्गों के लिए मैं मेरे मुसलमान सैनिकों के एक बाल के बराबर भी नहीं। क्या ऐसा बहाना बनाकर ये वापस दिल्ली जाता है, अर्थात यहाँ से वापस लौट जाता है। लौट जाने के पश्चात क्योंकि ये सफलता नहीं मिलती, यहाँ पर क्या बहाना बनाकर ये जलालुद्दीन खिलजी रणथंभौर अभियान पर इस समय वर्सेस रणथंभौर पर आक्रमण करता है, पर आक्रमण, ठीक है, आक्रमण। लेकिन क्या होता है इसमें इस समय कि कौन, एक तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, जलालुद्दीन जला जलालुद्दीन वर्सेज वर्सेज कौन था? जलालुद्दीन वर्सेज वर्सेज कौन था? हमीर देव चौहान। कौन था भाई यहाँ का शासक? हमीर देव चौहान। हमीर देव चौहान कहाँ का? रणथंभौर का शासक था। ये रणथंभौर का था। ये आक्रमण दोनों के बीच में क्या होता है? आक्रमण होता है। आक्रमण नहीं होने के पश्चात ही कहा जाता है ये यहाँ पर क्या होता है? ये असफल होता है। क्या होता है? असफल होता है। और क्या बहाना बनाकर, ये बहाना बनाता है कि कौन कहता है? जलालुद्दीन। कौन कहता है? जलालुद्दीन। जलालुद्दीन कहता है, जलालुद्दीन जलालुद्दीन ने कहा कि कहा कि मैं किस, किसे? रणथंभौर में ऐसे दुर्गों में से, मैं ऐसे सौ दुर्गों को मेरे मुसलमान, मेरे मेरे मुसलमान सैनिकों, सैनिक के एक बाल के बराबर भी नहीं समझता, बाल के बराबर नहीं समझता, एक बाल के बराबर नहीं समझता, नहीं समझता, अर्थात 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 ऐसे ऐसे कई दुर्गों के लिए मैं मेरे सैनिकों का एक बूंद रक्त भी बहाना, मेरे सैनिकों का एक बूंद रक्त बहाना, एक बूंद, एक बूंद रक्त बहाना उचित नहीं समझता, उचित नहीं समझता। ठीक है, ऐसा कौन कहता है भाई? ये किसके लिए कहता है? जलालुद्दीन खिलजी कहता है। और जलालुद्दीन खिलजी के लिए कहता है, ये कहता है इसके लिए भाई, ये रणथंभौर दुर्ग के लिए, के लिए कहा था इसने, ये रणथंभौर के लिए, रणथंभौर, रणथंभौर दुर्ग के लिए, के लिए कहा था, रणथंभौर दुर्ग के लिए। ठीक है, ऐसा कहकर ये वापस दिल्ली लौट जाता है और कहा जाता है कि यहाँ पर अधिकार नहीं कर पाता। ये किस पर अधिकार नहीं कर पाता भाई? इस दुर्ग पर अधिकार नहीं कर पाता। कौन से दुर्ग पर? रणथंभौर दुर्ग पर, क्योंकि हमीर देव चौहान दरवाजे ही नहीं खोलता और दरवाजे नहीं खोलता तो ये ऐसा बहाना बनाकर वापस दिल्ली लौट जाता है। ठीक है, अब कहा जाता है इसके पश्चात बात करें तो प्यारे दोस्तों का ये जो आक्रमण करता है, इसके ऊपर आक्रमण करता है, इसके पश्चात जो आक्रमण करता है बारह सौ नब्बे ईस्वी में ही कहा जाता है मंडोर के ऊपर आक्रमण करता है। मंडोर कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में पड़ता है। मंडोर राजस्थान में पड़ता है। कहा जाता है कि इस समय ये मंडोर पर विजय प्राप्त कर लेता है। किस पर विजय प्राप्त कर लेता है भाई? मंडोर पर विजय प्राप्त कर लेता है। बारह सौ नब्बे में की बात करें प्यारे दोस्तों, बारह सौ नब्बे में कब? बारह सौ नब्बे ईस्वी में मंडोर पर, मंडोर, मंडोर कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में। कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में पड़ता है। जोधपुर कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर है भाई? राजस्थान में। जोधपुर राजस्थान में क्या कर लेता है? ये विजय प्राप्त कर लेता है। क्या कर लेता है? जलालुद्दीन खिलजी विजय प्राप्त करता है। यहाँ पर मंडोर पर अधिकार कर लेता है, यानी कि मारवाड़ रियासत के अंतर्गत मंडोर आता है, मंडोर पर अधिकार कर लेता है बारह सौ नब्बे ईस्वी में, जबकि रणथंभौर में इसे सफलता नहीं मिलती। इसके पश्चात बात करें तो बारह सौ बानवे में, बारह सौ बानवे में ये मंगोल के, मंगोल के शासक अब्दुल्ला खां को पराजित करता है। किसको पराजित करता है? और कहा जाता है कि इसको रोकता है। यहाँ पर मंगोल का जो आक्रमणकारी है अब्दुल्ला खां, उसको भारत पर आक्रमण करने के लिए आता है, लेकिन इसको रोक देता है। कौन रोक देता है? बारह सौ बानवे में। कब प्यारे दोस्तों? बारह सौ बानवे में। बारह सौ बानवे ईस्वी में किसके द्वारा? मंगोल के, किसको? मंगोल, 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 मंगोल के आक्रमणकारी, आक्रमणकारी अब्दुल्ला खां, अब्दुल्ला खां को, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला खां को रोका, ठीक है, अर्थात भारत पर आक्रमण करने से रोका इसने, है ना। सीधी सी बात है, अब्दुल्ला अब्दुल्ला खां को मंगोल के आक्रमणकारी था अब्दुल्ला खां, उसको बारह सौ बानवे ईस्वी में कहा जाता है कि यहाँ से हराकर या पराजित करके इसको यहाँ से भगा दिया जाता है। भगा दिया जाता है किसके द्वारा? जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा या जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा यहाँ से उसको खदेड़ दिया जाता है, ठीक है। और खदेड़ देने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये भारत की सुरक्षा करने में भी सक्षम रहता है, अर्थात भारत पर आक्रमण करने के लिए। ठीक है। अब बात करें तो कहा जाता है मालवा पर विजय प्राप्त करना चाहता है। ये मालवा पर विजय प्राप्त करने के लिए कहा जाता है कि मालवा पर किसकी प्यारे दोस्तों, मालवा पर, किस पर? मालवा पर बारह सौ बानवे ईस्वी में। कब? बारह सौ बानवे ईस्वी में। बारह सौ बानवे ईस्वी में किस पर? मालवा पर विजय प्राप्त करना चाहता है। पर मालवा, और मालवा पर विजय प्राप्त करने के लिए किसको भेजता है? ये मालवा पर विजय प्राप्त करने के लिए किसको भेजता है? ये अपने दामाद या भतीजे अलाउद्दीन खिलजी को भेजता है। किसको भेजता है? अलाउद्दीन खिलजी को भेजता है। अलाउद्दीन खिलजी को भेजता है। को भेजता है? खिलजी को भेजता है। किस पर? मालवा पर विजय प्राप्त करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी को भेजता है। और अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा पर विजय प्राप्त कर ली, और जिसके द्वारा जिसके द्वारा कहा जाता है, जिसके कारण कहा जाता है कि यहाँ पर, यहाँ से जलालुद्दीन खिलजी खुश होता है। इससे खुश होने के चक्कर में कहा जाता है कि अवध और कड़ा का इसको क्या बना देता है, इसको सूबेदारी दे देता है। अवध और कड़ा की सूबेदारी अलाउद्दीन खिलजी को सौंप दी जाती है। किसके? अर्थात ये कहाँ पर गया था जलालुद्दीन खिलजी के आदेश पर, जलालुद्दीन खिलजी के आदेश पर मालवा पर विजय प्राप्त करता है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी इसका दामाद भी था और इसका भतीजा भी था। इसका जलालुद्दीन खिलजी का कहा जाता है कि जब ये विजय प्राप्त कर कर लौटता है तो लौटकर इससे काफी खुश होता है, और खुश होने के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी को कौन? जलालुद्दीन खिलजी अवध, कड़ा और मणिपुर की जागीर ये सूबेदार बना देता है। कहाँ कहाँ का? अलाउद्दीन खिलजी मालवा पर विजय प्राप्त करता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी को, अलाउद्दीन खिलजी को, अलाउद्दीन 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 खिलजी को, खिलजी की मालवा विजय से खुश होकर, मालवा विजय, मालवा विजय से खुश होकर, खुश होकर जलालुद्दीन खिलजी ने, जलालुद्दीन ने, जलालुद्दीन ने अलाउद्दीन को, अलाउद्दीन को, अलाउद्दीन को कड़ा कड़ा, अवध व मणिकपुर मणिकपुर का सूबेदार नियुक्त किया, का सूबेदार बनाया। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी को कहा जाता है इस जीत से खुश होकर कौन? जलालुद्दीन खिलजी कहाँ का सूबेदार बना देता है? कड़ा, अवध और मणिपुर का, तीनों स्थानों का सूबेदारी इसकी सौंप दिया जाता है भाई, को सौंप दिया जाता है। जब इसको सौंप दी गई सूबेदारी सौंप दी गई तो कहा जाता है इसके पश्चात यहाँ पर अब क्या कंडीशन होती है और क्या करता है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा ये इसका दामाद भी था और ये भी था। अब बारह सौ चौरानवे में बात कर रहे हैं, बारह सौ चौरानवे बारह सौ चौरानवे में देवगिरी पर प्राप्त करता है। कौन करता है भाई? अलाउद्दीन अलाउद्दीन देवगिरी पर, अर्थात यहाँ पर जलालुद्दीन। चलिए बारह सौ चौरानवे की बात करते हैं। बारह सौ चौरानवे बारह सौ चौरानवे में क्या करता है कि देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। पर देवगिरी देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है, देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। और देवगिरी का जो शासक था इस समय, कहाँ का? देवगिरी का जो शासक हुआ करता था इस समय कहा जाता है कि रामचंद्र था। कौन था? रामचंद्र देव था। रामचंद्र देव यहाँ का देवगिरी का शासक माना जाता है। और उस पर विजय प्राप्त करने के पश्चात कौन? जलालुद्दीन पर विजय प्राप्त कर लेता है। और दक्षिण भारत में प्रथम मुस्लिम अभियान या प्रथम आक्रमण चाहिए। कौन सा आक्रमण भारत में जलालुद्दीन खिलजी द्वारा किया गया प्रथम आक्रमण माना जाता है। ठीक है, देवगिरी पर गिरी पर विजय प्राप्त कर लेता है। कब? बारह सौ चौरानवे में। समय यहाँ का शासक कौन था? यहाँ का शासक की बात करें किस पर विजय प्राप्त करता है? रामचंद्र देव पर। किस पर? रामचंद्र देव। रामचंद्र देव यहाँ का शासक था, इस पर विजय प्राप्त कर लेता है। यहाँ का कहाँ का? देवगिरी का शासक कौन हुआ करता था भाई? रामचंद्र देव था। और इस पर विजय प्राप्त करने में कौन सफल हो जाता है? जलालुद्दीन यहाँ पर इस प्राप्त कर लेता है। दक्षिण भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमण माना जाता है। यह ये दक्षिण भारत का, यह दक्षिण दक्षिण भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमण माना जाता है, मुस्लिम आक्रमण माना जाता है, मुस्लिम आक्रमण था। ठीक है, दक्षिण भारत का प्रथम मुस्लिम आक्रमण माना जाता है। कौन सा? देवगिरी का। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। दिल्ली सल्तनत में दक्षिण भारत में प्रथम आक्रमण या, या प्रथम अभियान भी यही माना जाता है। ठीक है, दक्षिण भारत के दिल्ली सल्तनत की से दक्षिण भारत में किया जाने वाला प्रथम अभियान भी यही माना जाता है। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के द्वारा, दिल्ली सल्तनत द्वारा या दिल्ली सल्तनत की ओर से, दिल्ली सल्तनत की ओर से दक्षिण भारत में ओर से दक्षिण भारत दक्षिण भारत पर प्रथम अभियान, दक्षिण भारत पर प्रथम आक्रमण था ये। ठीक है, अर्थात पूरी दिल्ली सल्तनत की ओर से क्या था ये दक्षिण भारत का प्रथम अभियान माना जाता है। और बात करें तो कहा जाता है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या 1236 में कर, बारह सौ छियानवे में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा कर दी जाती है। कैसे कर दी जाती है? कहा जाता है कि इसकी खुश हो जाने के पश्चात इसका स्वागत के लिए एक महल का निर्माण करवाता है। महल करवाने के पश्चात वहीं पर स्वागत करने के लिए ये जाता है। कौन कर जाता है भाई? जलाल जलालुद्दीन स्वागत करने के लिए जाता है कि भाई चले, कहा जाता है। और वहीं पर क्या कर देता है ये, कि हत्या कर देता है। कौन कर देता है? भतीजा या दामाद। और कहाँ पर? मणिपुर में। कहाँ पर प्यारे दोस्तों? मणिपुर में जलालुद्दीन बारह सौ में के द्वारा अलाउद्दीन के द्वारा कर दी जाती है। अलाउद्दीन के द्वारा क्या कर दी जाती है भाई? हत्या कर दी जाती है। जलालुद्दीन खिलजी की हत्या, जला जलालुद्दीन खिलजी खिलजी की हत्या बारह सौ छियानवे में, बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा मणिपुर मणिपुर में कर दी गई। ठीक है, मणिपुर में इसकी हत्या कर दी जाती है। और मणिपुर या जो कड़ा था, कड़ा वाले क्षेत्र में मणिपुर में हत्या कर दी जाती है। इलाहाबाद के पास ये क्षेत्र पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? इलाहाबाद के पास ये क्षेत्र पड़ता है। यहाँ पर मणिपुर के भतीजे या दामाद अलाउद्दीन खिलजी द्वारा की क्या कर दी गई? हत्या कर दी गई। और हत्या कर देने के पश्चात वहाँ का जो शासक बन जाता है, कौन बन जाता है? वैसे तो कुछ समय के लिए कद्र खां, कद्र खां जो इसका जलालुद्दीन खिलजी का बेटा हुआ करता था, उसको शासक घोषित किया जाता है। लेकिन उसको भी कौन मार देता है? घोषित क्या किया जाता है? झूठमार शासक के रूप में बनाए दिखाया जाता है। उसके बाद ये इसको मार देता है। मार देने के पश्चात वास्तविक रूप में कौन शासक बन जाता है? यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी शासक बनता है। ठीक है, तो एक मिनट ये ध्यान रख लेना कि चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। इसका पुत्र हुआ करता था कद्र खां। कौन था? कद्र खां। कद्र खां या फिर इसी का एक नाम और मिलता है प्यारे दोस्तों, रुकनुद्दीन इब्राहिम। क्या मिलता है? रुकनुद्दीन इब्राहिम। क्या मिलता है? रुकनुद्दीन, रुकनुद्दीन इब्राहिम, इब्राहिम इसका नाम मिलता है प्यारे दोस्तों। और इसको क्या कर दिया जाता है, ये का पुत्र हुआ करता था, ये जलालुद्दीन खिलजी का पुत्र था। इसका पिता था वही जलालुद्दीन खिलजी का पुत्र था। इसका पुत्र था, इसके पिता कौन थे, यानी कि इसके पिता जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी के पुत्र थे, का पिता था। और इसके पिता होने के साथ साथ कहा जाता है कि इसने एक माता मल्लिका ए शाह थी, मल्लिका ए जहां। की माता कौन थी भाई? माता की बात करें, मल्लिका ए जहां की माता थी, मल्लिका ए जहां इसकी माता थी। और मल्लिका ए जहां इसकी माता होने के साथ साथ कहा जाता है कि ये अलाउद्दीन खिलजी किसको मार देता है? जलालुद्दीन खिलजी को तो मार ही देता है। जलालुद्दीन खिलजी को मार देने के पश्चात कहा जाता है अलाउद्दीन खिलजी की और कद्र खां, कद्र खां की भी हत्या कर दी। और हत्या कर देने के पश्चात क्या कर लेता है, कद्र खां की हत्या करके अलाउद्दीन खिलजी इस इसकी माता से विवाह कर लेता है। क्या कर लेता है? इसकी माता से स्वयं विवाह कर लेता है अलाउद्दीन खिलजी और अपनी लुगाई बना लेता है। सीधी सी बात है, क्या कर लेता है भाई, विवाह कर लेता है, अपनी लुगाई बना लेता है। अर्थात इसकी पत्नी थी ये जलालुद्दीन खिलजी और इसकी माता थी। तो ये क्या करता है, कद्र खां को मारकर अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी कद्र खां की हत्या कर, हत्या कर इसकी माता की माता कौन थी? मलिका ए जहां, मलिका, मलिका ए जहां, मलिका ए जहां से विवाह कर लेता है, से विवाह कर लेता है। ठीक है, कौन कर लेता है भाई? अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर विवाह कर लेता है। और अलाउद्दीन खिलजी विवाह कर लेने के साथ यहाँ का खुद शासक बन, अब क्या करेगा, ये खुद शासक बन जाएगा। शादी कर ली, शादी कर लेने के पश्चात इसको रास्ते का सारा रोड़ा ही हट गया, कोई टेंशन ही नहीं है। अब कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी यहाँ का शासक बनेगा। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं, इसके बारे में जिक्र कर रहे हैं भाई अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जिक्र कर रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी के बाद कौन शासक बनता है भाई? अलाउद्दीन खिलजी शासक बनता है। अलाउद्दीन खिलजी शासक बन जाता है कि कहाँ से कहाँ तक, यानी कि बारह सौ छियानवे में उसकी मार देता है। मार देने के पश्चात बारह सौ छियानवे से लेकर ये जो शासक बनेगा तेरह सौ सोलह तक, तेरह सौ सोलह ईस्वी तक ये शासक रहता है। कहाँ तक रहता है भाई? तेरह सौ सोलह ईस्वी तक ये शासक रहता है, शासक बनता है प्यारे। कौन? अलाउद्दीन खिलजी वंश का, का शासक बनता है, का शासक माना जाता है यहाँ पर। चलेगा, अब बात करें तो यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी यहाँ का शासक बन जाता है। कहाँ का शासक बन जाता है? यहाँ पर खिलजी वंश का शासक बन जाता है, खिलजी शासन बन जाता है। कहा जाता है कि एक बार तो ये कड़ा या मणिपुर में वहां पर ये राज्य अभिषेक करवा लेता है कि जस्ट हत्या करवाने कर देने के पश्चात ही वहां पर ये राज्य अभिषेक करवाते रहता और उसके बाद फिर ये यहाँ पर आता है इसकी राजधानी में और वहां पर भी आकर ये राज्य अभिषेक करवाता है और अर्थात इसका दो बार राज्य अभिषेक करवाता है। ये कितने बार? दो बार राज्य अभिषेक करवाता है अलाउद्दीन खिलजी। कितने बार? दो बार, दो बार राज्याभिषेक, राज्याभिषेक करवाता है, करवाता है। ठीक है, ये कितनी बार राज्याभिषेक करवाता है भाई? दो बार राज्याभिषेक करवाता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कहा जाता है कि इसके ये कहाँ पर? मुद्रा नामक स्थान पर, कड़ा में, यूपी में करवा लेता है। और एक बार कहा जाता है कि यहाँ पर ये बलबन के महल में करवाता है। एक तो कड़ा यूपी में करवा लेता है, कहाँ करवा लेता है? एक तो मुद्रा नामक स्थान पर था, कहाँ पर दो बार राज्याभिषेक करवाता है। एक बार तो बात करें, जब पहली बार फर्स्ट बार तो बात करें कहाँ पर? मुद्रा, ये मुद्रा नामक स्थान पर। अभी मुद्रा ये कहाँ पर पड़ता है? कड़ा, या कड़ा मणिपुर में पड़ता है। मणिपुर नामक स्थान पर कहा जाता है कि ये यूपी में पड़ता है। मुद्रा नामक स्थान पर, मुद्रा नामक स्थान पर, स्थान कहाँ पर पड़ता है ये? कड़ा। और कड़ा कहाँ पर पड़ता है भाई? यूपी में। कहाँ पर पड़ता है? कड़ा यूपी में पड़वाता है। ये फर्स्ट राज्याभिषेक होता है इसका, फर्स्ट राज्याभिषेक, राज्याभिषेक, ठीक है, फर्स्ट राज्याभिषेक। और दूसरा जो राज्याभिषेक है कहाँ करवाता है? बलबन के महल में करवाता है। कहाँ करवाता है भाई? बलबन के महल में करवाता है। दूसरा राज्याभिषेक कहाँ करवाता है ये? सेकंड राज्याभिषेक कहाँ पर करवाता है? बलबन के महल में करवाता है, दिल्ली में। कहाँ पर करवाता है? दिल्ली में। कहाँ पर करवाता है? दिल्ली में। दिल्ली में, दिल्ली में कहाँ पर? बलबन के महल में, बलबन, बलबन के महल में।
बलबन के महल में, ठीक है, बलबन के महल में दिल्ली में करवाता है। कब करवाता है प्यारे दोस्तों, ये भी जानकारी हमें प्राप्त होती है कि अक्टूबर बारह सौ छियानवे में करवाता है। ये कब करवाता है? अक्टूबर बारह सौ छियानवे में। इसकी यहाँ एक तो तीन अक्टूबर भी मिलती है और बाईस अक्टूबर भी मिलती है भाई। तो बाईस अक्टूबर, बाईस, बाईस अक्टूबर, अक्टूबर बारह सौ छियानवे, बाईस अक्टूबर बारह सौ छियानवे को ये अपना राज्याभिषेक करवा लेता है। और राज्याभिषेक करवाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर वास्तविक शासक बन जाता है। कहाँ का? दिल्ली सल्तनत का। इसका बचपन का नाम अली था या अली गुसर शार्प क्या था इसका बचपन का नाम की बात करें, बचपन, बचपन का नाम, बचपन का नाम क्या था? अली या अली गुरसाब, अली या अली गुरशप, अली गुरशप, ठीक है, गुरसाप या अली गुरशप इसका बचपन का नाम था। ये कहा जाता है कि इसी नाम से जाना जाता था, अली गुरशप के नाम से जाना जाता था बचपन में। और क्या कंडीशन होती है भाई यहाँ पर इसकी उपाधियों को बात, उपाधियों की बात करें, सारी उपाधियां, कई सारी उपाधियां ये धारण करता है, कई सारी उपाधियां धारण करता है। क्या क्या कहा जाता है इसे? इसे कहा जाता है, इसकी उपाधियों की बात करें, किसकी बात करें? उपाधियां। और उपाधियां की बात करें तो प्यारे दोस्तों उपाधियां सारी है, बहुत सारी उपाधियां हैं। सबसे पहले बात करें तो इसे भाग्यशाली शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भाग्यशाली शासक कहा जाता है या भाग्यशाली व्यक्ति कहा जाता है। भाग्यशाली व्यक्ति किसको कहा? इसे अमीर खुसरो ने कहा। इसे युग का विजेता, युग का विजेता कहा जाता है, ये भी अमीर खुसरो ने कहा। और जनता का चरवाहा कहा जाता है, जनता का चरवाहा कहा जाता है, ये भी अमीर खुसरो ने कहा। क्या? भाग्य, भाग्यशाली, भाग्यशाली व्यक्ति, क्या? भाग्यशाली व्यक्ति। और दूसरी बात करें भाग्यशाली व्यक्ति, और बात करें तो कहा जाता है जनता का चरवाहा, युग का विजेता, युग विजेता, युग विजेता, युग विजेता, जनता का चरवाहा, चरवाहा, जनता का चरवाहा, ये चरवाहा मतलब ये तीनों नाम इसको किसने दिया? अमीर खुसरो। क्या? अमीर खुसरो ने दिए, अमीर खुसरो ने, ठीक है, अमीर खुसरो के द्वारा ये तीनों नाम दिए गए इसको, भाग्यशाली व्यक्ति, युग विजेता और जनता का चरवाहा। ये सारे नाम किसके द्वारा दिए गए? अमीर खुसरो के द्वारा दिए जाते, अलाउद्दीन खिलजी।
और बात करें तो कहा जाता है इसको सल्तनत काल का क्या कहा जाता है? समुद्रगुप्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? दूसरी बात करें तो दूसरी बात यहाँ पर सल्तनत काल का समुद्रगुप्त कहा जाता है। सल्तनत सल्तनत काल का समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त, सल्तनत काल का समुद्रगुप्त। और इसको कहने वाले कौन थे? लैनपुल। कौन थे? लैनपुल। लैनपुल महोदय ने इसको क्या कहा? लैनपुल महोदय ने इसको क्या कहा भाई? सल्तनत काल का समुद्रगुप्त कहकर संबोधित किया। किसको? अलाउद्दीन खिलजी को संबोधित किया भाई, अलाउद्दीन खिलजी। और बात करें जर्मनी के बिस्मार्क के समान भी इसको बताया गया के समान बताया गया भाई, जर्मनी के बिस्मार्क के समान भी इसे बताया गया है, ठीक है। और ये बताने वाले कौन थे भाई? आशीर्वादी लाल। कौन थे? आशीर्वादी लाल थे, ठीक है। तीसरी बात करें, तीसरी जर्मनी, जर्मनी, जर्मनी के बिस्मार्क के समान, बिस्मार्क, मार्क के समान, बिस्मार्क के समान बताया किसने? आशीर्वादी लाल ने। किसने बताया भाई? आशीर्वादी लाल ने। आशीर्वादी, आशीर्वादी लाल ने ने बताया। आशीर्वादी लाल ने इसे क्या बताया भाई? आशीर्वादी लाल ने इसे जर्मनी के बिस्मार्क के समान बताया। और कहा जाता है कि यहाँ पर क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों, आशीर्वादी लाल के समान इसने क्या बताया? जर्मनी के बिस्मार्क के समान बताया। किसको बताया? अलाउद्दीन खिलजी के लिए कह रहे हैं। ये सारी उपाधियां किसके लिए? अलाउद्दीन खिलजी के लिए। और कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी को साम्राज्य का कहा जाता है कि लज्जापूर्ण था। ये अलाउद्दीन खिलजी का साम्राज्य लज्जापूर्ण था, ये कहने वाले कौन? क्या ये भी ध्यान रख लेना है। चौथी बात करें, अलाउद्दीन खिलजी, एक लिख दूं, एक का साम्राज्य, साम्राज्य लज्जापूर्ण था, लज्जापूर्ण था, ऐसा कहने वाले कौन थे? स्मिथ। कौन कहते हैं इसका? स्मिथ। स्मिथ जो इतिहासकार हुए हैं ऐसा कहते हैं। स्मिथ जो इतिहासकार हुए हैं वो कहते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी का जो साम्राज्य है कैसा था? लज्जापूर्ण। ऐसा बताया हुआ, लज्जापूर्ण बताया गया, ऐसा कहने वाले कि आपके इस। अब बात करें तो कहा जाता है कि दूसरा सिकंदर भी इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? और नेक्स्ट बात करें तो दूसरा सिकंदर कहा जाता है, दूसरा सिकंदर कहा जाता है, दूसरा सिकंदर भी इसे कहा, क्या कहा जाता है इसे? दूसरा सिकंदर कहा जाता है। सल्तनत काल का साम्राज्यवादी, साम्राज्यवाद का जनक कहा जाता है। सल्तनत काल में साम्राज्यवाद का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? सल्तनत काल में साम्राज्यवाद का जनक, सल्तनत काल में साम्राज्यवाद का जनक भी कहकर इसे संबोधित किया जाता है। किसे संबोधित किया जाता है भाई? कहा जाता है कि इसको कहने वाले बुलसेन हैग थे। कौन थे? कौन थे? बुलसेन हेग ने ऐसा कहा। ने कहा बुलसेन हेग, बुलसेन हेग के द्वारा ये कहा गया। क्या कहा गया? बुलसेन हेग के द्वारा ये कहा गया सल्तनत काल का साम्राज्य का कहा जाता है। सारी उपाधियां, ये सारे नाम के लिए प्रयोग किए जाते हैं प्यारे दोस्तों। सारे नाम आपके अलाउद्दीन खिलजी के लिए उपयोग में किए जाते हैं। ये अलाउद्दीन के लिए प्रयोग में लिए जाते हैं। ये विशेष आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और भी कई सारे नाम और कहा जाता है, क्या कहा जाता है भाई, के लिए अलग अलग चर्चाएं मिलती है। ये साम्राज्यवादी शासक होने के साथ साथ क्या था भाई, चलिए तो ये सारे नाम या उपाधियों का जिक्र कर लिया हमने किस बारे में, अलाउद्दीन के बारे में। भाग्यशाली शासक कहा जाता है इसे, या भाग्यशाली व्यक्ति कहा जाता है, का विजेता कहा जाता है, जनता का चरवाहा कहा जाता है। ये सारे नाम अमीर खुसरो के द्वारा दिए गए। सल्तनत काल का समुद्र ने कहा, जर्मनी के बिस्मार्क ने, जर्मनी के मार्क के समान किसने बताया? आशीर्वादी लाल ने बताया। और इसके बाद बात करें अलाउद्दीन खिलजी का जो साम्राज्य है वो लज्जापूर्ण था, ये किसने कहा? स्मिथ ने कहा। सिकंदर इसे दूसरा सिकंदर कहा जाता है। सल्तनत काल का साम्राज्यवाद का जनक के बुलसेन हेग ने कहा। सारी जानकारियां हम अलाउद्दीन खिलजी के बारे में प्राप्त कर रहे हैं प्यारे दोस्तों। और क्या क्या अब इंपॉर्टेंट तथ्य हैं इसके, और इंपॉर्टेंट तथ्य क्या है प्यारे दोस्तों, पहले इसके द्वारा जो क्या काम किए गए सारी चर्चाएं करेंगे हम। क्या क्या किए गए के बारे में कहा जाता है कि यह पहला शासक था जिसने सल्तनत काल का पहला व्यक्ति था जिसने क्या नगद वेतन देना प्रारंभ किया, नगद वेतन प्रारंभ किया। वैसे तो आपको पता होना चाहिए पहले ही नगद वेतन दिया जा चुका है ठीक है, बलबन के द्वारा, और बलबन ने नगद वेतन की शुरुआत, लेकिन वास्तविक रूप से इसके द्वारा दिया गया। तो सैनिकों को वेतन न देकर क्या दे दिया जाता था, इक्ता प्रणाली चला करती थी। इक्ता प्रथा का मतलब क्या है कि भूमि का टुकड़ा दान में दे दिया जाता था, अर्थात जो भी सैनिक सैनिक था उसको भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था और उसी के अनुसार वो उसका वेतन समझा जाता था। और यहाँ पर क्या, सबसे पहले ये नगद वेतन देना प्रारंभ करता है। कौन करता है भाई? अलाउद्दीन की नगद वेतन देना प्रारंभ करता है। और बात करें, कहा जाता है इसके पास स्थायी सेना, स्थायी सेना प्रारंभ कर, क्या करता है ये स्थायी सेना रखना भी प्रारंभ कर देता है, और इसी के द्वारा रखी गई थी या स्थायी सेना।
ठीक है, तो ये दोनों चीजें आपको ध्यान रखनी है। इसके पश्चात बात करें, एक घोड़े दागने की प्रथा का भी प्रचलन के द्वारा किया जाता है। घोड़ा दागना, स्थायी सेना रखना और सैनिकों का हुलिया रखना, अर्थात तो पहले कोई हुलिया नहीं रखा कोई सा, तो घोड़े दागने की प्रथा इसके द्वारा, नगद वेतन देने की प्रथा इसके द्वारा चलाई गई, स्थायी सेना इसके द्वारा रखी गई। और बात करें तो कहा जाता है कि सैनिकों का हुलिया और घोड़े दागने की प्रथा भी इसके द्वारा रखी गई, इसके द्वारा अलाउद्दीन द्वारा। ये दिल्ली सल्तनत में कहा जाता है कि ये प्रमुख कार्य इसके द्वारा करे गए। और क्या करता है कि इसके द्वारा कहा जाता है कि मूल्य नियंत्रण प्रणाली का प्रारंभ किया। मूल्य नियंत्रण या फिर आप कहें बाजार नियंत्रण प्रणाली, या बाजार नियंत्रण प्रणाली की शुरुआत की गई द्वारा अलाउद्दीन खिलजी। बाजार नियंत्रण प्रणाली की शुरुआत की गई, अर्थात बाजार में नियंत्रण किया जाए, प्रकार से बाजार की व्यवस्था चलती है उसका नियंत्रण किया जाए, ये भी कार्य अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया। तो क्या क्या किया है देखते हैं। सबसे पहले हम बात करें तो इसने क्या किया भाई, नगद वेतन देना सैनिकों को, सैनिकों को नगद वेतन देना प्रारंभ किया, देना प्रारंभ किया। ठीक है, दूसरी बात करें, सैनिकों को नगद वेतन देना प्रारंभ कर दिया। उसके बाद बात करें, स्थायी सेना की नींव रखी, स्थायी सेना की नींव रखी, स्थायी सेना, स्थायी सेना की नींव रखी, नींव रखी, अर्थात नींव रखने का मतलब स्थायी सेना रखना प्रारंभ किया, सीधी सी बात ये। घोड़े दागने की प्रथा प्रारंभ की, घोड़े दागने की प्रथा प्रारंभ की। ठीक है, और बात करें घोड़े दागने के साथ साथ क्या किया गया भाई, घोड़े दागने के साथ और सैनिकों का हुलिया रखना प्रारंभ किया, सैनिकों का, सैनिकों का हुलिया रखना प्रारंभ किया। अब ये, ये समझ रहे होंगे कि आप ये हुलिया क्या है। हुलिया का मतलब कोई पहचान ले लेना, किसी का हाथ जल रहा है तो हाथ पे कोई निशान है, या किसी के तलवार का निशान है, कोई किसी के नाक पे पास तिल है, या कोई भी उसकी पहचान ले ली जाती थी तो उसे कहा जाता है सैनिकों का हुलिया रखना।
कोई भी पहचान रख ली जाती थी और उसमें लिख लिया जाता था कि ये फलाने राम जी है, ये राम सिंह जी या फलाने राम जी ढीकड़े राम जी है, इसके यहाँ पर तिल है। तो वास्तव में देखा जाता था, उसको चेक किया जाता था। कोई किसी के यहाँ पर हाथ पे निशान है तो हाथ देखा जाता था, भाई निशान है या नहीं है। उसके बाद उस एक स्थायी रूप से स्थायीकरण हो जाता था, भाई इसकी ये पहचान है और उसको वही पहचान देखकर उसको वेतन दिया जाता, ठीक है, कि भाई ये मेरे पास काम कर रहा है, तो ये सैनिकों का हुलिया रखना कहलाता। चलेगा नेक्स्ट बात करते हैं। तो कहा जाता है कि इसने बाजार नियंत्रण प्रथा प्रारंभ की, या मूल्य नियंत्रण, क्या मूल्य नियंत्रण, मूल्य नियंत्रण या क्या बाजार, बाजार नियंत्रण करना प्रारंभ किया। ठीक है, बाजार पर नियंत्रण रखना प्रारंभ किया या बाजार नियंत्रण प्रणाली की शुरुआत की। बाजार नियंत्रण प्रणाली, बाजार नियंत्रण प्रणाली की बाजार नियंत्रण प्रणाली, बाजार नियंत्रण प्रणाली प्रारंभ किया। ठीक है, अर्थात इसके द्वारा बाजार में कितना मूल्य किससे प्राप्त हो रहा है, कितना मूल्य, या अर्थात आय व्यय का ब्यौरा रखना, ये बाजार नियंत्रण कहलाता है। बात करें, कहा जाता है इसकी शुरुआत की, और शुरुआत की तो इसके शुरुआत करने के साथ साथ कहा जाता है इसका जो निरीक्षण करता था, निरीक्षण करता था उसको कहा जाता था मुहतसीब। क्या कहा जाता था इसका निरीक्षणकर्ता को क्या कहा जाता था? मुहतसीब कहा जाता था। और जो बाजार नियंत्रण का अध्यक्ष बनाया जाता था उसको कहा जाता था सहनाए मंडी। क्या? सहनाए मंडी कहा जाता था। तो नियंत्रण रखने वाले को नियंत्रण करने वाला, नियंत्रण जो होता था, नियंत्रक होता था, तो क्या कहा जाता था? मुहतसीब। मुहतसीब क्या कहा जाता था? मुहतसीब। और जो इसका अध्यक्ष होता था, इसका अध्यक्ष कहे या बाजार का अध्यक्ष क्या वो कहलाता था? बाजार का अध्यक्ष, बाजार का अध्यक्ष कहलाता था भाई मोहना ए मंडी। क्या कहलाता था? सहना ए मंडी। क्या कहलाता था? सहना ए मंडी, सहना ए मंडी क्या कहलाता था? बाजार का जो अध्यक्ष कहलाता था वो सहना ए मंडी कहलाता था। और इसके समय कहा जाता है मलिक कबूल। कौन? मलिक कबूल इसका अध्यक्ष हुआ करता था। कौन हुआ करता था? मलिक कबूल। कौन हुआ करता था इस समय? मलिक, मलिक कबूल।
मलिक कबूल इसका अध्यक्ष हुआ करता था। कौन हुआ करता था? इस शहनाई मंडी मलिक कबूल हुआ करता था। गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष जो है वो वरीद कहलाता था। क्या कहलाता था भाई? गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष क्या कहलाता था? वरीद कहलाता था। गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष, अध्यक्ष कौन था इस समय? वरीद। अध्यक्ष वरीद था। क्या था इस समय? गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष इस समय कौन था? अर्थात वरीद इसका गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष हुआ करता था। किसका? अलाउद्दीन खिलजी। और बात करें यहाँ पर अमीर लोग का प्रभावहीन हो गए थे। अमीर लोग जो कहा जाता है कि अमीरों का सत्ता चला करती थी, जैसे चली आ रही है, ठीक है। अमीर लोग ही शासन संचालन करने का काम करते थे। जो उसने चालीस अमीरों का एक गुट बनाया था, उसके आधार पर सत्ता का संचालन किया करते थे। अब यहाँ पर अस्तित्वहीन हो गए थे। अमीरों का अस्तित्व इसने बिल्कुल लेस मात्र का कर दिया था, अर्थात अमीरों का प्रभाव खत्म कर दिया था। यहाँ से क्या कहें कि अमीरों का अस्तित्व या अमीर लोग प्रभावहीन हो गए थे। यहाँ पर अमीर लोग, अमीर लोग प्रभावहीन हो गए थे, प्रभावहीन हो गए। अमीर लोग क्या हो गए यहाँ पर? प्रभावहीन हो गए इसके शासन काल में। इसके शासन काल में भाई अलाउद्दीन खिलजी शासन काल। अलाउद्दीन खिलजी के समय सर्वाधिक कहा जाता है कि जो भूमि थी वो खालसा घोषित कर दी गई, अपने कस्टडी में रखता था। खालसा भूमि क्या होती है भाई? अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी लिखकर ए के लिख देता हूं मैं, ए के अलाउद्दीन खिलजी के समय, के समय सर्वाधिक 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 खालसा भूमि थी, खालसा भूमि, भूमि, ठीक है। खालसा भूमि का मतलब क्या है कि मान लीजिए ये एक राजा का क्षेत्र है, क्या है? राजा का क्षेत्र है, इसमें कई सारे सामंत नियुक्त कर रखे हैं, ठीक है। इन सामंतों से कई प्रकार की भूमि छीन कर, वैसे सामंत वगैरह ये बना दिए जाते हैं, लेकिन कई स्थानों पर ये सामंत हट जाते थे या मर जाते थे, तो इसको केंद्र सरकार के हाथ में ले लिया जाता था। अर्थात प्रशासनिक केंद्र इसका क्या बना लिया जाता था? केंद्र सरकार या राजा अपने हाथ में ले लिया करता था। उसे क्या कहा जाता है भाई? उसे कहा जाता था खालसा भूमि। अर्थात केंद्र सरकार के हाथ में जमीन चली जाना, वो क्या कहलाती थी? खालसा भूमि कहलाती थी। विशेष रूप से समझ में आ गया। इस समय सर्वाधिक खालसा भूमि हुआ करती थी। इस समय अलाउद्दीन खिलजी सर्वाधिक खालसा भूमि हुआ करती थी। ये विशेष ध्यान रखना है आपको।
ठीक है, तो यहाँ पर कहा जाता है कि महसाब प्रणाली का प्रारंभ किया, भूमि को दोबारा माप करना। महसाब जो प्रणाली है का प्रारंभ किया, और महसाब प्रणाली क्या है का कई बार ये मापन किया करता था। करने के पश्चात यानी जो प्राचीन समय में क्या है कि कोई राजा भूमि पर ध्यान न देकर लेकिन दोबारा उसको भूमि पर नपवाने का काम किया या मपवाने का काम किया, तो क्या कहा गया, महसाब प्रणाली कहा गया। ठीक है, तो ये खालसा भूमि समझ में आ गया आपको। केंद्र सरकार की भूमि अर्थात राजा के हाथ में, एक तो किसान की भूमि होती थी, किसानों के पास रहती थी, टैक्स देते थे किसान और खेती किया करते थे, लेकिन यहाँ पर डायरेक्ट अपनी भूमि खुद ये अपने डायरेक्ट किसके क्षेत्र में चली जाती थी, ये डायरेक्ट राजा के हाथ में चली, खालसा भूमि कहलाती थी। मसाहत प्रणाली, क्या? मसाहत प्रणाली, मसाहत, मसाहत प्रणाली, मसाहत प्रणाली। और मसाहत प्रणाली क्या है? भूमि का पुनः मापन करना। क्या है? भूमि का पुनः मापन करना। इसका मतलब क्या है? मसाहत प्रणाली की शुरुआत की गई, की शुरुआत के द्वारा अलाउद्दीन खिलजी की शुरुआत की गई, शुरुआत हुई, ठीक है, शुरुआत हुई। इसका मतलब क्या है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर है भूमि का मापन करवाना या दोबारा माप, भूमि का दोबारा माप, भूमि का दोबारा दोबारा दोबार माप, ठीक है, भूमि का दोबारा माप या फिर दूसरी बार माप करवा लेना। कहा जाता है कि ये अलाउद्दीन के द्वारा ही प्रारंभ किया गया था। के द्वारा प्रारंभ किया गया, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा प्रारंभ किया गया। अब बात करें, चलिए अब इसकी विजयों की बात करते हैं, कहाँ कहाँ पर ये आक्रमण करता है, और ये चर्चाएं हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं। प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, जुड़े रहिए dj sir classes के साथ और शेयर और लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी नहीं किया है। वीडियो का जिक्र करते हैं नेक्स्ट क्लास में प्यारे दोस्तों। जय हिंद।